नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। हिंदुस्तान में इतिहास खतरे में है, संकट में है। कारण बहुत हैं, उसके बारे में हम लोग चर्चा अक्सर करते रहे, एलैबोरेट नहीं करूंगा। लेकिन इतिहास के साथ साथ कुछ बहुत महत्वपूर्ण हमारे जो पर्सनालिटीज़ हैं, जो लोग हैं, जिन्होंने बहुत ही अद्भुत काम किया है, जिसके बारे में आने वाली पीढ़ियों को पता होना चाहिए, उनके बारे में जानकारी बिल्कुल ना के बराबर है और एक तरह से लुप्त होती जा रही है। तो आज का जो कार्यक्रम है वो एक ऐसे शख्सियत के बारे में है जिन्होंने बहुत असाधारण काम किया था अलग-अलग फील्ड्स में, राजनीति में, लेखन में, लेकिन उनके बारे में जानकारी बहुत कम है। मैं बात कर रहा हूं राहुल सांकृत्यायन की, जिनकी ये जो वर्ष चल रहा है 2023-24, ये उनकी 60वीं डेथ एनिवर्सरी ईयर कहा जा सकता है एक तरह से। तो मैं उनके बारे में बात करूंगा और मेरे साथ बात करेंगे उनके बारे में हमको क्यों जानना चाहिए, आज के हिंदुस्तान की पीढ़ी को क्यों उनके बारे में पता होना चाहिए, समझाएंगे, बात करेंगे, चर्चा करेंगे। मेरे वरिष्ठ विश्वविद्यालय में थे और प्रोफेशन में भी थे, पुराने पत्रकार Kuldeep Kumar जी। तो कुलदीप भाई, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने का बहुत बहुत धन्यवाद।
मुझे खुद धन्यवाद देना चाहिए कि आपने ये मौका दिया मुझे कि मैं राहुल जी के बारे में आपके साथ बात कर सकूं और आपके माध्यम से जो इस कार्यक्रम को देखेंगे उन तक राहुल जी के बारे में कुछ बातें पहुंचा सकूं, क्योंकि ये समय समय का फेर है।
जी।
मैं तो जब बच्चा था, किशोर था, युवा हुआ, तब तक राहुल सांकृत्यायन के बारे में काफ़ी लोग जानते थे, लेकिन पिछले कुछ दशकों में ऐसा हुआ है कि अब उनका नाम जो है वो विलुप्त सा होता जा रहा है।
जी। जी।
तो नई पीढ़ी के जो लड़के लड़कियां हैं उनको अगर राहुल जी के बारे में नहीं पता तो वो बहुत कोई बड़ी चीज़ मिस कर रहे हैं।
जी।
तो इसलिए मुझे बड़ी खुशी है कि आपने आज इस कार्यक्रम का आयोजन किया और मुझे यहाँ बुलाया। इसके लिए आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं, मैं तो ये सोच रहा था कि मतलब आपसे बेहतर कोई हो नहीं सकता। आप लगातार राहुल जी के काम के ऊपर और उनके ज़िंदगी के बारे में लिखते हुए आए हैं, उनके बारे में बहुत कुछ बताना है। उनके ज़िंदगी के बारे में अगर दौर को ही हम लोग उनकी जो लाइफ स्टोरी है उसके क्रोनोलॉजी को ही ट्रेस करें तो शायद घंटों बीत जाएंगे। और उन्होंने जो कुछ लिखा है पर मतलब इतना वास्ट डायमेंशन मेरे ख्याल से उस युग में किसी ने नहीं लिखा था।
जी।
अठारह सौ तिरानवे में उनका जन्म हुआ था और उन्नीस में उनकी मृत्यु हुई थी। वो जो सत्तर साल थे जिसमें से आपने एक आर्टिकल में पॉइंट आउट किया कि उनकी ज़िंदगी के दो आखिरी वर्ष लगभग उनकी डायबिटीज़ की बीमारी को लेके जो कॉम्प्लिकेशंस थे उसको टैकल करने में बीत गए। तो उनकी अड़सठ साल की जो ज़िंदगी है जिसमें से हम लोग पाँच छः साल शुरू के बचपन के हटा दें तो लगभग साठ बासठ साल का उनका प्रोडक्टिव ज़िंदगी का जो लाइफ है वो एक गजब का एक लाइफ स्पैन है। नाम आपने कहा कि नाम विलुप्त होता जा रहा था, लेकिन नाम तो राहुल जी का तो वो था भी नहीं। इसके बारे में जरा सबसे पहले बताइए कि वो केदारनाथ पांडे से राहुल सांकृत्यायन कैसे बने?
देखिए, राहुल जी के बारे में सबसे पहली बात तो ये है कि उनके पूरे जीवन का जो सार है, जो निचोड़ है, वो एक शब्द से व्यक्त किया जा सकता है और वो शब्द है बदलाव, निरंतर बदलते रहना।
जी। जी। जी।
वैसे तो वेदों में भी ये प्रार्थना की गई है, कहा गया है चरैवेति चरैवेति, यानी हमेशा चलते रहो, कहीं एक जगह स्टैटिक ना हो जाओ, कहीं रुक मत जाओ, स्थिर मत हो जाओ।
जी। चलते रहो चलते रहो। जी। हाँ स्थिर मत जाओ, हो जाओ।
तो राहुल जी के जीवन में हम देख सकते हैं कि लगातार बदलाव उनके हुए हैं, उनके व्यक्तित्व में, उनके कृतित्व में, उनके जीवन में, उनके विचारों में। अब जैसे आपने कहा कि वो केदार पांडे थे, तो केदार पांडे नाम उनके माता-पिता ने उन्हें दिया था क्योंकि वो एक उच्च कुल के ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे।
जी। जी। जी।
और लेकिन और उसके बाद उनका 11 साल की उम्र में उनका नाम पड़ गया राम उदार दास, क्योंकि एक मठ के बड़ा वो धनी मठ था
जी। क्योंकि उन्होंने दीक्षा ले ली कहीं। हम्म। बिहार में कहीं।
बिहार में, और वहाँ के महंत जी, क्योंकि ये तो बचपन से ही असाधारण प्रतिभा के बालक थे, तो उन्होंने पहचान लिया कि ये तो साधारण बालक नहीं है। तो उन्होंने कहा कि वे मैं इसको अपना उत्तराधिकारी बनाऊंगा।
जी।
तो वो साथ में ले गए और साधु राम उदार दास उनका नाम हो गया।
जी।
वहाँ उन्होंने संस्कृत पढ़ी, धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया।
संस्कृत पढ़ने के पहले बचपन में उन्होंने शायद
नहीं, वो एक मदरसे में दाखिल हुए थे, जो उस ज़माने में कॉम आम बात थी।
हाँ बहुत कॉम आम बात रही होती। हाँ आज के आज के politics में और आज के समाज में हमें नहीं देखना चाहिए।
आज आजकल तो मदरसा शब्द जो है वो बिल्कुल एक गाली की तरह यूज़ किया जाता है कि साहब वो तो मदरसे के वो हैं, जैसे कि
जी। तो बहुत ही कोई रूढ़ीवादी कोई संस्था है वो।
रूढ़िवादी या या फिर आतंकवादियों की फैक्ट्री, इस तरह की इमेज मदरसे की आजकल कर दी गई है।
जी। लेकिन उस जमाने में नहीं थी।
उस ज़माने में हिंदू मुसलमान सब जाते थे मदरसे में पढ़ने, और अभी आपने हाल में सुना होगा बिहार शरीफ में एक मदरसे की लाइब्रेरी जला दी गई, तो अब तो स्थिति बहुत अलग है।
जी।
तो उसमें उन्होंने शुरू में हिंदी, उर्दू, फारसी, ये इसकी अरबी भी पढ़ी और फिर वो यहाँ मठ में उनका धार्मिक दीक्षा शिक्षा दीक्षा शुरू हुई तो वो उन्होंने पढ़ा। लेकिन वो शुरू से ही जो है वो हमेशा बेचैन रहते थे, तो वो 11 साल की उम्र से पहले भी एक बार घर से भाग चुके थे, फिर खोज खाज के उन्हें लाया गया।
जी।
तो यहाँ भी वो कई साल के बाद उन्हें लगा कि ये जो है वो आ, मैं इतने सीमित उसमें वो नहीं रह सकते, तो फिर वो वहाँ से भी भाग लिए।
ये उनका सही रास्ता नहीं है। हाँ। जी।
वो बिना टिकट जो है वो कई जगह से होते होते पुरी पहुँचे और फिर वो मद्रास पहुँच गए।
हम्म।
मद्रास में वो चूँकि साधु थे तो वहाँ कुछ धर्मशालाएं इस तरह की थी जहाँ वो बिना किसी कुछ दिए रह सकते थे।
जी।
और उन्होंने तमिल सीख ली वहाँ। तो शुरू से इतने कुशाग्र बुद्धि थे, संस्कृत उस ज़माने में वो संस्कृत में लिखते थे, उनकी डायरियाँ जो हैं पुरानी वह सब संस्कृत में लिखते थे।
हम्म आपने लिखा है कि वो डायरी बकायदा संस्कृत में मेंटेन करते थे।
तो फिर वहाँ उन्होंने तमिल सीखी। फिर मद्रास में रहते हुए ही उन्होंने हिंद
कई तमिल तमिलनाडु के कई शहरों में भ्रमण किया उन्होंने।
कई शहरों में गए। फिर वो हिंदू अखबार जो है वो पढ़ते थे, अंग्रेजी वाला, और तब उन्हें उससे उन्हें राष्ट्रीय राजनीति के बारे में पता चला।
हिंदू अंग्रेजी का अखबार। हाँ। जी।
और तब वो उसके पहले वो आगरा भी रह चुके थे और आर्य समाजी हो गए थे।
जी।
तो आर्य समाज का भी उन्होंने वहाँ रहते हुए आगरा में और अरबी फारसी वहाँ भी पढ़ी थी आगरे के अंदर।
जी। तो आ, आर्य समाजी हो गए तो पूरी तरह से जो धार्मिक जो उनकी फाउंडेशन थी वो बदल गया, मूर्ति पूजन के खिलाफ हो गए।
तो उनका बदल गया, बदलेगी क्योंकि आर्य समाज आर्य समाज में उन्हें जिस चीज़ ने आकृष्ट किया वो था कि उस ज़माने में, आजकल तो आर्य समाज भी बहुत बदल गया है, आर्य समाज में जात पात नहीं मानी जाती।
जी। बिल्कुल।
जैसे जो वहाँ यज्ञ होता है उसमें कोई भी व्यक्ति भाग ले सकता है, आहुति देना जो भी उसका कार्य, हाँ, तो उसमें ये नहीं है कि आप किस जाति के हैं।
जी। जी, उसमें हाँ कोई कोई रोक टोक नहीं है। जी।
तो इस बात ने बड़ा उन्हें आकृष्ट किया। और आर्य समाज तो मूर्ति पूजा का विरोधी रहा है, तो वो भी मूर्ति पूजा के,
तो एक जात समाज की वो परिकल्पना करते थे।
हाँ वो क्योंकि वैदिक जो स्वामी दयानंद थे उनका था कि वैदिक युग में जो था वही सब सर्वश्रेष्ठ था, आदर्श था। तो वैदिक युग में तो जात पात की कोई बात ऐसी मिलती नहीं है कि ये जो है वो तेली है और ये ये बनिया है और ये ठाकुर है। तो आर्य समाज ने एक बड़ा महत्वपूर्ण उनकी भूमिका रही है किसी समय में जात पात के खिलाफ। तो राहुल जी का यह था कि वो लगातार बदलते रहे। फिर उसके बाद वो बौद्ध हो गए।
श्रीलंका गए, वहाँ उन्होंने पाली पढ़ी, संस्कृत पढ़ाई।
हम्म।
वहाँ संस्कृत पढ़ाने गए और वहाँ उन्होंने पाली सीखी और सिंघली सीखी और बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन किया और वो बहुत पाली के बड़े विद्वान हो गए।
तो वो वो राहुल कब बन गए? राहुल सांकृत्यायन कब बन गए?
जब वो बौद्ध बने, जब वो बौद्ध बने तो राम उदार दास उनका नाम नहीं रहा फिर फिर वो राहुल सांकृत्यायन हो गए।
तब वो बन जी।
और राहुल तो आप जानते हैं बौद्धों में क्योंकि बुद्ध के बेटे का नाम राहुल था तो वहाँ बहुत प्रचलित नाम है।
जी। जी। जी।
तो राहुल सांकृत्यायन वो तब बने।
हम्म।
उसके बाद फिर वो मार्क्सवाद की तरफ़ आकृष्ट हुए।
सांकृत्यायन के बारे में बताएँगे वो कैसे उन्होंने उनके
सांकृत्यायन शायद उनका को गोत्र का नाम रहा होगा आ, आ, किसी समय में।
ओके।
अक्सर लोग उनका नाम गलत लिखते हैं सांस्कृत्यायन लिख देते हैं क्योंकि संस्कृत से कुछ हाँ जी तो तो वो फिर आ, हुआ क्या था कि वो उनको जेल हो गई थी।
जी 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 हाँ। थोड़ा सा उच्चारण में परेशानी होती है। जी।
वो इस इस बीच में हाँ तो वो लाहौर
क्योंकि वो राष्ट्रीय आंदोलन में भी शामिल हो गए। ये वो दौर था जब जब 1919 में हाँ।
ये लाहौर में थे उस दिन और रॉलेट एक्ट के खिलाफ महात्मा गांधी ने ये घोषणा कर दी थी कि ये 19 क्या कौन सी दो हज़ार नहीं 1919 में आ, वो हाँ वो एक राष्ट्रीय अपमान दिवस तो उस दिन बहुत जुलूस वगैरह निकले तो लाहौर में ये भी जुलूस में शामिल हुए।
जी सत्याग्रह शुरू कर दिया था। उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस में फर जनवरी फरवरी महीने महीने की बात है हाँ। जी जी जी।
तो उसका उन्होंने वर्णन किया है कि मैंने देखा कि जुलूस में धर्म जाति इन सब के भेद मिट गए।
जी।
सब लोग एक ही लक्ष्य के लिए विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और एक साथ हैं। एक प्याऊ पे जो है वो सब सब पानी पी रहे हैं और वो हाँ वो भी तो तो उन्हें लगा कि राज, जो राजनीतिक काम है राष्ट्रीय आंदोलन का उसके ज़रिए भी जाति पाति को ख़त्म किया जा सकता है क्योंकि सब लोग जब इकट्ठा होंगे तो ये सब भेदभाव भूल जाएँगे।
हाँ आपने लिखा है कि एक तरह से हाँ कि कि छुआछूत का मतलब जो ट्रेडिशन था वो खत्म हो गया। जी।
तो मज़े की बात यह है कि वो राष्ट्रीय आंदोलन में कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता के रूप में भी ढाई साल जेल में रहे और फिर जब वो कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे तब 1900
शामिल हो गए वो। जी। कम्युनिस्ट पार्टी मेरे ख्याल उसके पहले सोवियत यूनियन में जो घटनाएँ हुई उससे वो इंस्पायर हुए थे।
उसी से वो उसी से वो हाँ इंस्पायर हुए और
तो उसके बारे में कैसे जाने वो? क्योंकि उस समय तो 1917-18 में एक तरफ़ कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं रॉलेट एक्ट के खिलाफ।
नहीं वो अखबारों के ज़रिए अखबारों के क्योंकि पढ़ने का तो उन्हें हर चीज़ का शौक था तो अखबार भी रोज़ पढ़ते थे तो उन्हें उसका पता चला 1917 में क्रांति हुई हम्म।
जी।
उस वक्त इनकी उम्र 20 साल थी।
जी।
अठारह सौ तिरानवे का जन्म है इनका तो सत्रह में बीस, चौबीस साल तो उस वक्त एक अच्छे युवक हो चुके थे, वयस्क हो चुके थे।
जी हाँ तो 1917 में करीब 24 साल के रहे होंगे। जी जी। और हिंदुस्तान में राजनीति भी गर्मा गर्मी हो रही थी उसमें।
हाँ कर तो उसकी तरफ़ आकर्षित हुए और फिर वो उनका ऐसा संयोग बना कि वो सोवियत यूनियन गए, वहाँ उन्होंने पढ़ाया, वहाँ अध्ययन किया बहुत उन्होंने। और उसके पीछे ये रहा कि वो जब बौद्ध थे तो बौद्ध ग्रंथों की उन्हें ये थी कि कहाँ लुप्त हो गए बहुत सारे बौद्ध दर्शन के ग्रंथ खास तौर पे।
जी।
तो वो तिब्बत, चार बार तिब्बत गए और वो भी ऐसे रास्ते से गए जो कि आमतौर पे कोई लेता नहीं था, बहुत दुर्गम रास्ता, क्योंकि पहले जेल में रह चुके थे।
जी। बहुत दुर्गम र...
तो ब्रिटिश पुलिस और जो जासूस उनके हैं उनसे बचने के लिए उन्होंने ये रास्ता लिया।
उन्होंने ये रास्ता चुना।
फिर वहाँ बौद्ध विहार में बौद्ध बन के रहे, तिब्बती सीखी। और न सिर्फ मतलब वो तो उनका ये था कि जो भी भाषा वो सीखते थे
मतलब वो जहाँ भी जाते थे वहाँ की भाषा सीख लेते थे।
और न सिर्फ सीख लेते थे बल्कि उस भाषा पे पूरा अधिकार। तो आप ये सोचिए कि तिब्बत उन्होंने बाद में साहित्य अकादमी के लिए तिब्बती कोश, तिब्बती भाषा का कोश, शब्दकोश तैयार किया और एक तिब्बती और हिंदी डिक्शनरी भी तैयार की।
जी।
तो फिर वो सेंट्रल एशिया घुमक्कड़ शुरू से थे, भागे घर से भागने का सिलसिला उनका बचपन से शुरू हो गया था।
हम्म। जी। बचपन से नौ साल की उम्र से भागे हुए थे।
तो बल्कि बाद में उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम ही है घुमक्कड़ शास्त्र, और उन्होंने ईरान, मध्य एशिया, कहाँ कहाँ की यात्राएँ नहीं की।
मतलब घूमने को भी उन्होंने एक शास्त्र में बदल दिया मतलब।
हाँ, शास्त्र बना दिया। तो क्योंकि घुमक्कड़ होना आसान नहीं है भाई, आप इस आपको बड़ी कठिन जीवन होता है ना।
जी।
अब वही वो कोई बहुत अमीर आद नहीं, दूसरे आपके पास पैसा भी तो नहीं है।
कोई स्थायी जगह पे नहीं रहना, कोई चीज़ों से फेमिलियर नहीं होना। जी।
राहुल सांकृत्यायन के पास पैसा तो कभी था नहीं, तो बिना पैसे यात्रा करना आप समझ ही सकते हैं कि कितना कठिन है, और वो भी दूसरे देशों की।
जी, बिल्कुल। जहाँ की भाषा में इनिशियली बहुत ही स्ट्रगल रहा होगा समझने में।
लेकिन उनकी खास बात ये थी कि जो भाषा उन्होंने सीखी वो सीखी नहीं, उस पर अधिकार प्राप्त कर लिया।
हाँ, आपने कहीं लिखा है कि करीब एक डजन से ज़्यादा शायद भाषाओं में उनकी मास्टरी थी एक तरह की।
मास्टरी थी, तीस भाषाएँ वो जानते थे।
जी। जिसमें बहुत ही
खुद खुद जवाहरलाल नेहरू ने एक जगह लिखा है कि I know of only one Rahul, मैं तो एक ही राहुल को जानता हूँ, और वो राहुल जो हैं वो पता नहीं कहाँ कहाँ की भाषाएँ जानते हैं और उनके जैसा कोई और मैं मुझे तो मिला नहीं।
हम्म। जी।
तो ये खुद जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है उनके बारे में राहुल सांकृत्यायन के। तो इसीलिए उनके जीवन काल में ही उन्हें पंडित की जगह महापंडित कहने लगे थे लोग, क्योंकि उनका इतना विविध वो था।
जी।
फिर हिंदी साहित्य में उनका इतना अद्भुत योगदान।
पहले उनकी जरा जो ज़िंदगी का जो क्रोनोलॉजी है तो उसको समझ लें, वो रूस चले गए, सोवियत यूनियन चले गए, वहाँ उन्होंने वहाँ जाके
रूस चले गए, वहाँ उनकी शादी भी हुई, एक उनका बेटा भी हुआ, फिर वो वापस आए, लेनिनग्राड में उन्होंने पढ़ाया और वहाँ जो बौद्ध दर्शन
जी। उसके बाद राष्ट्रीय आंदोलन में शामिल नहीं रहे, सोवियत यूनियन चले गए,
नहीं, फिर फिर यहाँ आए, उसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल हुए, फिर कम्युनिस्ट कम्युनिस्ट के तौर पे भी ढाई साल जेल में रहे।
कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल हुए।
उन उन्नीस सौ चालीस वो बयालीस के ज़माने में तो कम्युनिस्ट पार्टी यहाँ बैंड थी, उस पर प्रतिबंध लगा हुआ था, उस वक्त जेल में रहे।
हाँ। मैं बिल्कुल। तो उस वक्त में वो वहाँ जेल में रहे।
फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ, उस वक्त कम्युनिस्ट पार्टी ने यहाँ नारा दे दिया था, ये आज़ादी झूठी है, तो उस वक्त भी वो जेल में रहे।
जी बिल्कुल।
तो बाद में फिर बहुत बाद की बात है जब वो कम्युनिस्ट पार्टी से उन्हें निकाल दिया गया, तो वो तो एक अलग बात है।
वो तो खैर विचारधारा की मतभेद रहे होंगे, टैक्टिकल।
हाँ, लेकिन लेकिन वो उन्होंने तो बल्कि उनकी एक निबंधों की किताब है जो इंग्लिश में छपी है, Marxist Buddhism a Marxist approach. तो क्योंकि वो जो बौद्ध दर्शन है, उनका मानना था कि धर्मकीर्ति जो एक बहुत बड़े बौद्ध दार्शनिक हुए हैं, उन्होंने उनकी प्रमाण वार्तिक और एक वृत्ति उसके ऊपर उसको तिब्बती से संस्कृत में अनुवाद किया और फिर उसका भाष्य लिखा राहुल जी ने।
हम्म।
तिब्बत से वो चार खच्चरों पे ग्रंथ लाद करके लाए और यहाँ उन्होंने पटना में एक बहुत बड़े बैरिस्टर थे जिनका नाम था काशी प्रसाद जायसवाल।
जी। जी।
लेकिन वो प्रारंभिक दशकों में जो भारतीय राष्ट्र, जो भारत में राष्ट्रीय इतिहासकार जिन्हें माना जाता राष्ट्रवाद, वो बहुत बड़े इतिहासकार भी थे, शौकिया इतिहासकार थे, कोई प्रोफेसर नहीं थे, बैरिस्टर थे वो तो, लेकिन बहुत धनी आदमी थे, बैरिस्टर थे बहुत बड़े।
हम्म। जी तो जी।
तो उनको जा, जा करके उन्होंने सौंपी जिससे कि वो सुरक्षित रहें, क्योंकि खुद वो इतने अच्छे बड़े इतिहासकार थे काशी प्रसाद जायसवाल।
आके उन्होंने वो किताबें सौंपी। तो वो किताबें सुरक्षित रहीं या फिर विलुप्त?
आए मेरे उम्मीद तो मुझे है कि वहाँ पटना में होंगी ज़रूर। फिर उन पे और बहुत और रिसर्चर्स ने काम किया उन ग्रंथों पे, क्योंकि वो तो माने जा चुके थे कि लुप्त हो चुके हैं।
जी।
इन्होंने उनका उद्धार किया, तिब्बती से संस्कृत में ट्रांसलेट किया, फिर उनको भाष्य लिखा उनका, और जो नहीं कर पाए उनको भी यहाँ पर लाए। तो इतना
तो उसके बाद हिंदुस्तान में आके उन्होंने यहाँ पुनः एक बार फिर से विवाह किया, परिवार बसाया।
हाँ हाँ परिवार बसाया। फिर उनके एक बेटा एक बेटी यहाँ हुई। मेरे ख्याल से वो शायद उनकी पत्नी नेपाली थी और दार्जिलिंग वगैरह में शायद उनकी भेंट हुई होगी।
जी। जी। वो वहीं रहे उसी इलाके में।
वहीं फिर वहाँ रहे, मसूरी में भी रहे, कई जगह रहे।
जी।
तो उनकी सबसे बड़ी बात ये है, सबसे पहली किताब उनकी तो वो थी जहाँ तक मेरा ख्याल है। अच्छा वो ऑल इंडिया किसान महासभा के
उसमें उसमें भी शामिल थे वो।
हाँ उसमें भी शामिल थे। तो उस, उसके किसानों के आंदोलन के भी वो नेता रहे बिहार में, बहुत बड़े।
जी।
तो उनके जीवन के इतने पक्ष हैं।
मुझ मुझे याद है जब लेट सेवेंटीज़ और अर्ली एटीज़ में जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में आए थे, वहाँ एक किताब की दुकान होती थी जिसको आइकॉनिक माना जाता है, दादा की गीता बुक सेंटर करके होती थी।
जी हाँ गीता बुक सेंटर।
तो सबसे पहली बार जब मुझे राहुल जी के बारे में कुछ नहीं पता था तो एक किताब देखी थी, वोल्गा से गंगा तक।
हम्म हम्म। वोल्गा से गंगा उनकी इतनी भाषाओं में उसका अनुवाद हुआ है, भारतीय भाषाओं में भी लगभग सभी में, और रूसी में तो हुआ ही।
जी। जी।
उसमें उन्होंने पहली बार ऐसा प्रयोग किया जो हिंदी साहित्य में उसके बाद कभी हुआ नहीं, ना पहले हुआ था, कि 6000 बीसी ईसा पूर्व से लेकर के और 1942 तक के मानव इतिहास को उन्होंने कथाओं के माध्यम से, कहानियों के माध्यम से चित्रित किया है।
जी।
इसीलिए उसका नाम है वोल्गा से गंगा तक, वोल्गा से गंगा।
जी।
और उसको बहुत ही लोक, सबसे लोकप्रिय किताबों में वो राहुल जी की मानी जाती है।
जी।
और उन्होंने दूसरा काम ये किया कि उन्होंने उपन्यास लिखे, जैसे जय योधेय और एक सिंह सेनापति, ये प्राचीन भारतीय इतिहास के ऊपर
कि जो जो हिस्टोरिकल नॉवेल मेरे ख्याल से जो जॉनर है इसमें लिखने वाले शायद पहले लेखकों में से हम मान सकते हैं।
शायद हो, हो संभवतः ये सही है, क्योंकि वैसे तो वृंदावन लाल वर्मा वगैरह भी उसी काल में लिख रहे थे, लेकिन इनके उपन्यास प्राचीन काल पे हैं, सिंह सेनापति और जय यौधेय।
हाँ।
यौधेय जो है वो एक हमारे यहाँ वो होती थी, गण होता था जिसे कहते हैं।
जी।
तो उनका जो है वो बहुत साहित्यिक योगदान, अपभ्रंश के साहित्य पे उन्होंने पूरा हिंदी की काव्यधारा, तो अपभ्रंश साहित्य की का वो संकलन है और बहुत महत्वपूर्ण है।
जी। हम्म।
तो पाली के इतने बड़े विद्वान थे, उन्होंने एक पाली साहित्य का इतिहास लिखा है, एक किताब है उनकी जो अद्भुत पुस्तक है।
हम्म।
और तो और देखिए कि उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने एक किताब लिखी, मध्य एशिया का इतिहास, हिंदी में। एक तो उनका यह था कि वो हिंदी ही में लिखते थे, वो और किसी भाषा में, जबकि जानते इतनी भाषाएं थे, हिंदी में लिखते। पहली किताब है वो मध्य एशिया के इतिहास पे हिंदी में। और वैसे लोगों का कहना है, जो जानने वाले लोग हैं, कि वैसी किताब उस समय किसी भी भारतीय या विदेशी भाषा में नहीं थी।
जी।
और छपते ही इसीलिए उसको साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला, जबकि वो साहित्यिक कृति नहीं थी।
हम्म। जी बिल्कुल साहित्य वो तो मतलब इतिहास पे थी मतलब मध्य एशिया का।
हाँ लेकिन ऐसी
लेकिन वो मध्य एशिया के <clears throat> इतिहास को इतना महत्वपूर्ण क्यों मानते थे हिंदुस्तान के इतिहास को समझने के कौन?
तो क्योंकि हिंदुस्तान का देखिए हमारे आज की बात नहीं है, अब आजकल तो मुगल वुगल ये सब चलता रहता है। अब कुषाण, कनिष्क जो हूण, शक किस काल में हमारे यहाँ, प्राचीन काल में ही वहाँ से उस, उस तरफ़ से ही आते रहे।
जी।
तो मध्य एशिया
मतलब हिंदुस्तान में बाहर से लोग आने का सिलसिला तो जो सो कॉल्ड 1200 साल की गुलामी के पीरियड है उसके साल से पता नहीं कितने सालों के से होता आया है।
बहुत ज़्यादा हाँ नहीं नहीं वो तो ये तो कुछ भी नहीं है। तो मध्य एशिया में जब ये घूमे ईरान रहे और जो है तो उनको लगा कि भारतीय इतिहास का अध्ययन बिना इस पृष्ठभूमि को जाने हुए और इसके साथ उसके लिंकेजेस जो हैं उनको समझे हुए संभव नहीं है।
जी।
तो इसलिए उन्होंने मध्य एशिया का इतिहास लिखा, जो उस समय तो अपने तरह की पहली किताब थी। तो उनका, और हिंदी में उन्होंने दूसरा काम ये किया कि जब वो मार्क्सवादी हुए तो उन्होंने पैम्फलेट्स लिखे छोटी छोटी किताबें।
जी। अच्छा पैम्फलेट भी लिखे उन्होंने हाँ।
पैम्फलेट मतलब तीस पेज तीस पेज की, चालीस पेज की किताब कोई है, पतली सी।
छोटे छोटे जी।
जैसे उनकी एक सबसे मशहूर किताबों में से है, भागो नहीं दुनिया को बदलो।
जी।
उसमें दुनिया ब्रैकेट में है बीच में, भागो नहीं बदलो, लेकिन बीच में दुनिया।
बदलो हाँ दुनिया है बीच में हाँ।
तो ये उनका जो है, उनके जीवन का मूल मंत्र है एक तरह से, जो उन्होंने औरों को भी दिया किताब लिख करके कि भाई यहाँ जो है वो आप परिस्थितियों से भागिए मत, उन्हें बदलने की कोशिश कीजिए।
जी।
और ये मार्क्स ने कहा था किसी ज़माने में कि दार्शनिकों ने अलग अलग तरह से रियलिटी की व्याख्या की है, लेकिन ज़रूरत उसे बदलने की है, व्याख्या की ज़रूरत नहीं है सिर्फ।
जी।
तो इस तरह के उन्होंने काम किए बहुत। दर्शन दिग्दर्शन उनकी एक फिलॉसफी की किताब है दर्शन के ऊपर, जिसमें जो हिंदी में लिखी उन्होंने, उस ज़माने में हिंदी में किताबें इस इस तरह के विषयों पे मिलती नहीं थी।
जी।
तो उनका बहुत ही विपुल साहित्य है और साहित्यिक योगदान तो है ही एक विचारक के रूप में। लेकिन अब आप ये भी देखिए कि हमारे देश की शिक्षा व्यवस्था कि राहुल सांकृत्यायन को लेनिनग्राड में बुलाया गया पढ़ाने के लिए, श्रीलंका में बुलाया गया पढ़ाने के लिए, हिंदुस्तान में किसी विश्वविद्यालय ने कभी एक लेक्चर देने भी नहीं बुलाया।
हम्म। जी। हिंदुस्तान में उनको कहें।
किसी विश्वविद्यालय में उनके नाम की कोई पीठ नहीं है।
लेकिन आप लोग जब जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में पढ़ते थे तब आप लोगों को आ, उनके बारे में पढ़ाया गया या आप लोग सुने अपने अध्यापकों से?
नहीं, पढ़ाया तो नहीं गया उनके बारे में, लेकिन
नहीं कि नहीं गया।
उनके बारे में मैं तो खैर सौभाग्य से एक छोटे से कस्बे से आता हूँ, नजीबाबाद, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है, लेकिन वहाँ एक बहुत ही समृद्ध लाइब पब्लिक लाइब्रेरी थी सरस्वती पुस्तकालय।
जी। तो आप तो बचपन से आप बता रहे थे कि बचपन से आप
उसमें उनकी बहुत सी किताबें थी। ये मैंने सिंह सेनापति और जय योधे और वोल्गा से गंगा, ये सब वहीं अब कस्बे में ही पढ़ ली थी अपने।
जी जी। जी।
तो जैसे मैंने शुरू में कहा था कि एक समय ऐसा था कि उनका नाम इतना अनजाना नहीं था, लोग जानते थे, पढ़ते थे उनके बारे में। और फिर धीरे धीरे कुछ पिछले दो तीन चार दशकों में ऐसा हुआ कि उनकी चर्चा बहुत कम हो गई।
जी।
और अब सेंटिनरी जब उनकी बनी तब अचानक पीपल वोक अप। मैंने जब उनके ऊपर हिंदू में मैं कॉलम लिखता था उस समय, तो उस जब मैंने कॉलम लिखा तो बहुत कई लोगों ने मुझे पूछा कि भाई आपको कैसे पता राहुल सांकृत्यायन के बारे में, तो बहुत कम लोग
हाँ। तो लोगों को बहुत बहुत उत्साह हुआ था हाँ। जी। मतलब बहुत ही आपसे बात करके ये समझ में आया उनकी ज़िंदगी तो रही, बहुत ही विविध किस्म की ज़िंदगी रही और उनका जो जो लिखा उन्होंने एग्जैक्ट नंबर ऑफ किताब कितने थे शायद कह पाना बहुत मुश्किल हुआ मतलब सौ के ऊपर हाँ किस कि सौ के ऊपर 130 140 अलग अलग जगह अलग अलग आंकड़े आते हैं।
बिल्कुल लोग लोग कहते हैं 130 किताबें, हाँ चालीस ऐसे अलग अलग, हाँ।
तो इनके बिल्कुल फिक्शन मतलब बिल्कुल लिटरेचर भी लिखा उन्होंने, उसमें क्रिटिसिज्म भी था और फिलोसफी भी थी, इतिहास भी था। तो इतना एक डाइवर्स स्केल को तो आपको क्या लगता है आखिर में ये चलते चलते सवाल कि राहुल को आज के युवा पीढ़ी को पढ़ना जानना क्यों ज़रूरी है और अगर करना है तो कहाँ से शुरुआत की जा सकती है?
नहीं, इसलिए ज़रूरी है जो मैंने शुरू में ही कहा था कि उनके जीवन का निचोड़ है एक शब्द में बदलाव, बदलना।
बदलाव।
और जो युवा पीढ़ी समाज को, राजनीति को, देश को बदलने की महत्वाकांक्षा नहीं रखती, वो युवा पीढ़ी तो फिर निर्जीव है।
हम्म। जी।
सारे सब देशों में जो है वो बदलाव तो युवा पीढ़ी लाती है। तो युवा पीढ़ी जब तक ये नहीं समझेगी कि हम हमारे देश की का इतिहास क्या है, उसका वर्तमान क्या है और किस तरह किस रास्ते पे चल के उसको बदलना ज़रूरी है, तो तब तक तो बदलाव आ नहीं सकता।
जी। जी।
और इनके जीवन का एक संदेश ये भी है कि कहीं रुको मत,
चलते रहो।
चलते रहो, जो कि एक बुद्ध का एक कथन भी है कि बुद्ध ने कहा था कि जो मैं, मेरे जो प्रवचन है, जो धर्म है, धम्म कहते थे जिसको उसमें पाली में, वो एक नाव की तरह है जिससे आप नदी पार करने का काम करें।
जी। जी।
ये नहीं है कि नदी पार करने के बाद आप नाव को सर पे लेकर के ढो ढोएं, वहीं छोड़ दें, आगे बढ़ें।
वहीं छोड़ दें आप और आगे पैदल चलें।
तो राहुल जी मूर्ति एक हिंदू जो है परिवार में, ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए, फिर मठ के वो महंत बने, मतलब महंत के उत्तराधिकारी, फिर आर्य समाजी बन गए, आर्य समाज से बौद्ध बने, बौद्ध से मार्क्सवादी बने।
जी। फिर फिर आर्य आर्य समाज से बौद्ध बन गए, से कम्युनिस्ट बन गए।
तो फिर कम्युनिस्ट पार्टी की बाकायदा उन्होंने सदस्यता ली।
जी।
तो इत, इतने बदलाव एक व्यक्ति में, फिर इतनी भाषाएं सीखी, इतने देशों में गए, कहीं टिके ही नहीं आज कभी भी।
जी।
इतने देशों में गए तो जाहिर है कि किसी देश में दो महीने रहे होंगे, चार महीने रहे होंगे, लेकिन उनका यही था कि उनका पांडित्य इतना असाधारण था और उन्होंने काम भी इतना किया।
जी।
बहुत से लोग पांडित्य होता है उनमें, लेकिन उनका उतना काम कुछ नहीं कर पाते, लेकिन उन्होंने लगातार लिखते रहे, जेल में भी लिखा, वैसे भी लिखा।
जी, लेकिन इनका काम का जो एक्सपेंस था बहुत जी।
और ये सुन सोच के आश्चर्य होता है कि जिस आदमी को कोई लाइब्रेरी उपलब्ध नहीं थी,
उन्होंने इतना कहाँ से समझा, लिखा और पढ़ा।
जिसने जिस जो पढ़ लिखते वक्त रेफरेंसेस कहाँ से लाए, क्योंकि वो तो हर वक्त तो घूमते रहते थे।
जी।
लिखने के लिए तो आप जानते हैं आजकल बड़े बड़े रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, लाइब्रेरीज हैं, लोग बैठ के उनमें काम करते हैं।
जी बिल्कुल, आजकल तो आजकल तो ऑनलाइन रिसर्च होता है सर।
अच्छा वो भी है, तो उस वक्त तो कुछ नहीं था। तो आप सोचिए एक आदमी ने जो लगातार घूम रहा है, कभी यहाँ कभी वहाँ, और लगातार लिखे भी जा रहा है, और उसमें हर प्रकार की ग्रंथ हैं।
जी।
अब मध्य एशिया का इतिहास वो बिना रेफरेंसेस के और बिना ठोस सामग्री के तो कोई नहीं लिख सकता। और उसमें उन्होंने पूरा, वो तो इतिहास का ग्रंथ है।
जी। तो आपकी बात से मतलब ये समझ में आता है कि राहुल सांकृत्यायन जो है पूरे तरह से एक इंस्पिरेशनल फिगर थे और आज के पीढ़ी को उनके बारे में जानना चाहिए।
हाँ, बिल बिल्कुल।
काफ़ी कुछ मदद आपके इस बातचीत से, हमारे साथ बातचीत से उनको मिलेगा और हमारे साथ
तो नहीं, उनका मैं तो अंत में यही कहना चाहता हूँ कि किस कोई भी विचार आदमी का अंतिम नहीं होता।
जी। जी।
राहुल जी के जीवन का एक संदेश मैं तो अपने लिए ये समझता हूँ कि आज आपके जो विचार हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा वही रहें।
जी।
इसमें कोई गर्व करने की बात नहीं है कि मैं तो जवानी में जो था वही आज तक मैं विचलित नहीं हुआ हूँ अपने पथ से, मैं रास्ता जो चुना था उस पर चले जा रहा हूँ।
सब कुछ जान गया हूँ। हम्म, बिल्कुल।
ये इसमें कोई गर्व करने की बात नहीं है। आदमी में लगातार विकास हो, लगातार बदलाव हो, तो ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ है।
जी।
तो राहुल जी का जीवन मुझे तो कम से कम यही शिक्षा देता है कि कहीं अटको मत।
बहुत बहुत धन्यवाद कुलदीप जी, आपने बहुत ही पेशेंटली राहुल जी के ज़िंदगी और उनके काम के बारे में समझाया,
नहीं, आपका बहुत धन्यवाद। तो नहीं तो मैं तो इसे सौभाग्य समझता हूँ कि उनके बारे में बोलने का या लिखने का कुछ मौका मिले।
बात करने का मौका मिला और आपसे बात बहुत अच्छा लगा। बदलाव जो है, ये भी कहा जाता है कि डेमोक्रेसी को विकसित करने के लिए बदलाव जरूरी है। राहुल सांकृत्यायन के बारे में आपने कुलदीप जी की बातें सुनी और मुझे ज़रूर यकीन है कि आप उनके बारे में और बहुत कुछ जानने के लिए खुद इनिशिएटिव लेंगे और उनके जो सीख हैं उनसे भी खुद सीखेंगे। आज का कार्यक्रम देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।